बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे। राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 23 जून 2022, आषाढ़ कृष्ण दशमी पर चंद्रमा मीन राशि और रेवती नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 8, शुभ रंग रहेगा काला, शुभ दिशा रहेगी पश्चिम, राहु काल रहेगा दोपहर को 2:08 से 3:53 तक, भद्रा रहेगी सुबह 9:08 से लेकर रात को 9:41 तक, सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा दिन रात। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह 6:14 से लेकर के सुबह 9:08 तक। विशेष क्या है, मित्र योग है और ऐसे में देवी कमला के पूजन का विधान है। दशमी का दिन, गुरुवार का दिन, सर्वार्थ सिद्धि योग और कमला का पूजन किया जाएगा। धन की अधिष्ठात्री देवी कमला ही है, महाविद्या कमला, 10वीं महाविद्या। और ऐसे में आपको बताएंगे कैसे आपको विशेष रूप से धन की प्राप्ति होगी। उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में। आत्मबल से भरे रहेंगे, अधूरे काम पूरे होंगे, कार्यक्षेत्र में वृद्धि के मौके मिलेंगे, करियर में उन्नति के मार्ग खुलेंगे, संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए पीली सरसों रखें। शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबारी यात्रा के योग हैं, बहुत सतर्कता से धन निवेश करें, सेहत पर ध्यान दें, भागदौड़ के कारण थकान रहेगी, जीवन शैली में बदलाव आएगा। उपाय ये करें कि कागज पर हल्दी से श्रीम लिखकर पर्स में रखें। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। कारोबार में खुशहाली मिलेगी, पुराने दोस्तों से भेंट होगी, पारिवारिक संबंध बेहतर रहेंगे, जीवन में बदलाव आएंगे, बिगड़ी हुई सेहत सुधरेगी। उपाय ये करें कि पीले रंग के कपड़े पहने। शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। सेहतमंद महसूस करेंगे, आर्थिक क्षेत्र मजबूत रहेगा, परिजनों से सहयोग मिलेगा, कार्यक्षेत्र बेहतर रहेगा, जीवन साथी के साथ में डिनर करने जाएंगे। उपाय ये करें कि चना दाल के दाने जलप्रवाह करें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। मन में नए विचार आएंगे, महत्वपूर्ण कारोबारी काम अधूरे रहेंगे, मानसिक तनाव रहेगा, संपत्ति के अच्छे सौदे मिलेंगे, सेहत पर पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि पीपल पर पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, खास काम सफल रहेंगे, पत्रकार जो हैं इस राशि के वो सफल रहेंगे, दाम्पत्य संबंध सुधरेंगे, दफ्तर में वेतन वृद्धि के योग हैं। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में पीले फूल चढ़ाएं। शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला।
बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। आर्थिक फैसलों में सतर्क रहें, पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी, अजनबियों से निजी बातें साझा ना करें, हानि के योग हैं, सामाजिक काम में सम्मिलित होंगे। उपाय ये करें कि पानी में हल्दी मिलाकर पीपल पर चढ़ाएं। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सोचे हुए काम पूरे होंगे, कारोबारी निवेश की योजना बनाएंगे, जीवन साथी सहयोग देगा, आय के स्रोत बढ़ेंगे, दफ्तर में काम की तारीफ होगी। उपाय ये करें कि दूध में शहद मिलाकर पिएं। शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। जीवन साथी की सलाह से लाभ होगा, आर्थिक मामलों में सतर्कता बरतें, कारोबार में लाभ होगा, दफ्तर में व्यर्थ के विवादों से बचें, मित्र मदद करेंगे। उपाय ये करें कि कागज पर केसर लगाकर जेब में रखें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। 10वीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। भाग्य पूरा साथ देगा, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, कारोबार से धन लाभ होगा, खास लोगों से भेंट लाभदायक रहेगी, रिश्तों में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि उत्तर पूर्व मुखी होकर धार्मिक पाठ करें। शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। 11वीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। संतान से खुशखबरी मिलेगी, कार्यक्षेत्र में बड़ा फैसला लेंगे, घर में सुख शांति बनी रहेगी, दफ्तर के मामले सुलझेंगे, नए कारोबारी मौके मिलेंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में केले चढ़ाएं। शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। 12वीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। पिता की मदद से कारोबारी लाभ होगा, आर्थिक क्षेत्र सुधरेगा, दफ्तर में काम की प्रशंसा होगी, नए लोगों से भेंट से लाभ होगा, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि घर की उत्तर पूर्व दिशा में पानी का बर्तन रखें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आर्थिक समस्याओं को दूर भगाएगा। देखिए विशेष दिन है, सर्वार्थ सिद्धि योग है, गुरुवार का दिन है और देवी कमला के पूजन का दिन है, मित्र योग है। ऐसे में क्या करें आप? देवी कमला की पूजा उपासना करें और देवी कमला पर पीली कौड़ियां चढ़ाएं। और ये जो पीली कौड़ी है, चाहे वो एक ही चढ़ाएं, इसे आप विशेष रूप से लाल कपड़े में थोड़ी सी चना दाल और एक लाल मिर्ची के साथ में बांधकर अपने तिजोरी में स्थापित कर दें। आश्वस्त करता हूं आर्थिक समस्याएं दूर होंगी। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम क्लीम कमलाय नमः। सारी आर्थिक समस्याएं निश्चित दूर होंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।